सुप्रभात विद्यार्थियों, मैं आपकी हिंदी की शिक्षिका निशा। विद्यार्थियों, आज हम आपकी हिंदी की पाठ्यपुस्तक का पाठ नीलकंठ आगे पढ़ेंगे। अब तक हमने पढ़ा था कि इस पाठ में लेखिका जो है वो मोर और मोरनी का एक जोड़ा, उनके बच्चों का जोड़ा लाते हैं अपने घर में और उनको अपने कमरे में रखती है। अब इसके आगे हम पढ़ेंगे कि क्या होता है। आगे पढ़ते हैं। नीलाभ ग्रीवा के कारण मोर का नाम रखा गया नीलकंठ और उसकी छाया के समान रहने के कारण मोरनी का नामकरण हुआ राधा। मुझे स्वयं ज्ञात नहीं है कि कब नीलकंठ ने अपने आप को चिड़ियाघर के निवासी जीव जंतु का सेनापति और संरक्षण नियुक्त कर लिया। आगे यहाँ पर लेखिका कहती है कि जो मोर था उसका नाम नीलकंठ रखा गया और हमेशा उसके साथ रहने के कारण जो मोरनी थी वो हमेशा नीलकंठ के साथ रहती थी, उसकी सहचारनी थी, उसकी छाया बन के उसके साथ रखती रहती थी, तो उसका नाम जो था वो राधा पड़ गया। यहाँ पर लेखिका खुद लेखिका कहती है कि मुझे खुद ही नहीं पता है कि कब जो है मोर उसके चिड़ियाघर का क्या बन गया, एक निवासी बन गया और उनका सेनापति बन गया और कैसे वह खुद एक संरक्षक के रूप में नियुक्त हो गया कि मोर क्या करता था, सभी जीव जंतु जो हैं उनकी मुसीबत आने पर उनकी सहायता करता था। सवेरे जब खरगोश, कबूतर आदि की सेना जब एक साथ इकट्ठी होती थी और उस ओर ले वो उनको उस ओर ले जाता जहाँ दाना दिया जाता था और घूम घूम कर मानो उनकी क्या करता था, रखवाली करता था। मोर ऐसे लगता था जैसे उनका निरीक्षण कर रहा है, हर एक चीज़ जो है मोर को पता है और वह सब दूसरों को बता रहा है। किसी ने कुछ गड़बड़ की और वह अपने तीखे चंचू प्रहार से उसे दंड देने दौड़ा। अगर कोई कुछ गलती कर देता तो वह मोर जो है वो उनको दंड भी देता था। खरगोश के छोटे बच्चों की तरह वह चोंच से उसके कान पकड़कर ऊपर उठा लेता और जब तक वह अर्थ करदन ना करें करने लगते उन्हें उधर में ही लटकाए रखता। तो वह क्या करता था कि सबको मतलब अगर जैसे भी जिसको जो ज़रूरत होती तो वह मोर जो है वो हमेशा उनका ध्यान रखता और उनका कार्य करने में उनकी मदद भी करता। कभी कभी क्या होता कि मोर की जो पैनी चोंच से खरगोश के बच्चे का कर्णवेध संस्कार हो जाता, पर वह फिर भी कभी उसे क्रोधित होने का अवसर ना देते थे। दंड विधान के समान ही उन जीव जंतुओं के प्रति उनका प्रेम भी असाधारण था। प्राय वह मिट्टी में पंख फैलाकर बैठ जाता और वह सब उसकी लंबी पूंछ और सघन पंखों में छुआ छुअल सा खेल खेलते रहते। कि ऐसे क्या होता कि सारे जीव जंतु जो है वो छोटे छोटे चिड़िया खरगोश जो हैं वो मोर के पंखों के पीछे छुपन छुपाया जो था, कभी किसी को छुप जाना, किसी को छू लेना, किसी को पकड़ लेना, ये वाला खेल जो है वो खेलते रहते थे। तो पंख जो फैलाकर जो मोर जो था वो वहाँ पर बड़े आराम से बैठा रहता था। ऐसे ही जब वह खेल रहे थे तो ऐसी ही एक स्थिति में क्या होता है, एक सांप जो है वो जाली के भीतर आ जाता है, उनके चिड़ियाघर के अंदर आ जाता है। सब जीव जंतु जो हैं सांप को देखकर इधर उधर छिप जाते हैं, केवल एक शिशु खरगोश सांप की पकड़ में आ जाता है। एक खरगोश का बच्चा जो होता है वो सांप की पकड़ में आ जाता है और सांप क्या करता है, उसको निगलने का प्रयास करता है। उसका आधा पिछला शरीर तो मुंह में दबा रखा था, शेष आधा जो बाहर था उससे ची ची का स्वर इतना तीव्र नहीं निकल सकता था कि किसी को स्पष्ट सुनाई दे सके। नीलकंठ दूर ऊपर झूले में सो रहा था। उसी से उसी के चौंक चौंकने कानों की चौकन्ने कानों ने उसे मंद स्वर की व्यथा पहचानी और वह पूंछ पंख पूंछ पंखाकर समेटकर सर से सर से एक झपटे के नीचे आ गया। संभवतः अपनी सहज चेतना से ही उसने समझ लिया होगा कि सांप ने फन पर चोंच मारने की कोशिश मारने से खरगोश को घायल हो सकता है। तो आगे क्या होता है कि जैसे ही जो सांप है वो खरगोश के बच्चे को अपने मुंह में ले लेता है, आधा वो उनके मुंह में ले लेता है और थोड़ा सा मुंह जो खरगोश के बच्चे का होता है वो बाहर होता है और वो उससे धीरे धीरे चींची की आवाज़ कर रहा होता है। तो नीलकंठ जो है वो दूर ऊपर झूले में सो रहा होता है, तो उसको उसके जो चुकन्ने कान होते हैं मोर के, उसको आवाज़ सुनाई देती है, हल्की सी आवाज़ सुनाई देती है कि बच्चा जो है वो रो रहा है। तो जो नीलकंठ होता है वह क्या करता है, अपने फटाफट पंख समेट कर अपनी पूंछ को दबा मतलब समेट कर क्या करता है, पंख इकट्ठे कर कर आता है। और उसको ऐसे लगता है कि अगर वो एक झपट्टे में नीचे आएगा तो हो सकता है जो सांप है वो क्या कर दे, उसको मतलब डंस दे, ठीक है, अपने फन पर वो क्या कर दे, चोंच मारेगा, तो वो उससे घायल भी हो सकता था खरगोश, है ना। तो ऐसा ही होता है। फिर आगे क्या होता है, उसने सांप को फन के पास पंजों में दबाया और फिर चोंच से इतने प्रहार किए कि क्या हो गया कि वह अधमरा हो गया। अब क्या करता है, सांप को जो ये मोर है अपने पंजों में फंसा लेता है और उसके फन पर, उसके मुंह पर अपनी तेज चोंच से क्या करता है, प्रहार करता है और जिससे सांप क्या हो जाता है, काफ़ी घायल हो जाता है और अधमरा हो जाता है। उसके बाद जब सांप अधमरा हो जाता है तो उसकी पकड़ जो है वो ढीली हो जाती है और खरगोश का बच्चा जो है वो सांप के मुंह से बाहर निकल आता है, परंतु वह बिना होश के निषेध सा वहीं पड़ा रहता है, उसको होश नहीं होती है क्योंकि वह बहुत ही ज़्यादा घायल हो जाता है। तो राधा ने सहायता देने के लिए आवश्यकता नहीं समझी क्योंकि उसको पता था कि मोर जो है वो उस बच्चे को छुड़ा लेगा, परंतु अपनी मंद कोका।
केका से किसी असामान्य घटना की सूचना सब और प्रसारित कर दी। और मोरनी ने क्या किया, राधा ने क्या किया कि अपनी आवाज़ ऐसी निकाली जिससे सबको पता लग गया कि यहाँ पर क्या हुआ है, कोई घटना घट गई है। माली वहाँ पहुँचा, फिर हम सब वहाँ पहुँचे। हम सब कौन? लेखिका भी वहाँ पर पहुँच गई। नीलकंठ क्या कर रहा था? नीलकंठ जब सांप को दो खंड कर चुका था तब उस शिशु खरगोश के पास गया और रात भर उसे पंखों के नीचे रखे उष्णता देता रहा। अब क्या हो गया कि नीलकंठ ने सांप के दो टुकड़े कर दिए थे, उसको मार दिया था और जो खरगोश का बच्चा था उसको सारी रात अपने पंखों के नीचे रखा और उसको गर्माइश दी, उष्णता होगी, उनको गर्मी दी ताकि वह जो है वो जीवित दोबारा अच्छी तरह हो सके। कार्तिकेय ने अपने युद्ध वाहन के लिए मयूर को क्यों चुना होगा? यह उस पक्षी का रूप और स्वभाव देखकर समझ में आ जाता है। जैसे आप देखेंगे कि भगवान गणेश का वाहन कौन है? चूहा है। तो उनके भाई जो कार्तिकेय हैं उनका वाहन क्या है? मोर है। तो इसी घटना से यहाँ पर लेखिका कह रही है कि कार्तिकेय भगवान ने, कार्तिकेय ने अपने वाहन के रूप में मोर को क्यों चुना होगा, मोर पक्षी को क्यों चुना होगा, इस बात का आप अंदाज़ा यहीं से लगा सकते हैं। मोर, मयूर जो है वो क्या होता है? कला प्रिय और वीर पक्षी होता है, हिंसक मात्र नहीं। ठीक है, ये कोई खतरनाक नहीं है, पर लेकिन ये क्या है? एक वीर साहसी पक्षी है। इसी से उसे बाज, चील आदि की श्रेणी में नहीं रखा जा सकता जिनका जीवन ही क्रूर कर्म है। यहाँ पर कहा है कि जो जैसे बाज हैं वो भी क्या है, ऊंचे उड़ते हैं, पक्षी हैं, चील भी ऊंचा उड़ता है, पर लेकिन वह क्रूर है। पर लेकिन जो मोर है वो क्रूर नहीं है। जो मोर होता है वो क्या होता है? प्रिय होता है, वह सबको प्यार करता है। पर लेकिन बाज, चील जो है ये क्या है? क्रूर पक्षी। क्रूर क्या होते हैं? निर्दयी पक्षी जो किसी को भी बिना दया के मार देते हैं, जिसमें दया भाव नहीं होता। ठीक है, आगे मोल नीलकंठ ने नीलकंठ में उसकी जातिगत विशेषताएं तो थी ही, उनका मानवीयकरण भी हो गया था। मेघों की सांवली छाया में अपने इंद्रधनुष के गुच्छे जैसे पंखों को मंडलाकार बनाकर जब वह नाचता था तब उस नृत्य में एक सहजात लय ताल रहता था। आगे पीछे दाहिने बाएं क्रम से घूमकर वह अपनी अलक्ष्य सम पर ठहर ठहर कर जाता था। आगे क्या होता था कि देखो यहाँ पर इस पाठ में आपने नीलकंठ के बारे में पढ़ा। नीलकंठ की कुछ विशेषताएं भी बताई गई हैं। एक तो उसका मानवीयकरण किया गया है, उसको एक मानव के रूप में भी पेश किया गया है। ठीक है, और क्या करता है वह, क्या है, एक संरक्षक है, एक सेना नायक है, एक सेनापति का भी उसको रूप दिया गया है। इसके साथ साथ यहाँ पर यह भी बताया गया है कि मेघों के आने से जब बादल आते हैं तो क्या होता है, बादलों की काला काली घटा देखकर मोर क्या होता है, बहुत ही खुश होता है। और इंद्रधनुष के गुच्छे जैसे जो उसके पंख हैं, उसके पंखों का रंग जो है, रंग बिरंगे पंखों को वह क्या करता है, फैलाकर खूब नाचता है। जब क्या होता है, मेघ आते हैं, बादल छा जाते हैं, जब बारिश आने वाली होती है। जब बारिश आने वाली होती है तो मोर जो है पंख फैलाकर इतने मज़े से नाचता है कि उसको ऐसे लगता है जैसे कोई धुन बज रही है और वह उस धुन पर सुर ताल पर नाच रहा है, कभी दाएं कभी बाएं। इस तरह से वह जो दृश्य है वो बहुत ही मनमोहक लगता है। राधा नीलकंठ के समान नाच नहीं सकती थी, परंतु उसकी गति के भाव से छंद रहता था और वह नृत्य मगन नीलकंठ को दाहिनी ओर के पंख को छूती हुई बाईं ओर निकल जाती और बाएं पंख को स्पर्श करती दाएं ओर। इसी प्रकार उनकी परिक्रमा में भी एक पूरक ताल परिचय मिलता रहता। अब जो मोरनी थी वह मोर की तरह उसके सुर में नाचती नहीं थी, पर लेकिन जब मोर नाच रहा होता था मस्त, तो वह कभी उसके पंख को छूकर दाईं ओर जाती और कभी उसके पंख को छूकर बाईं ओर आती। तो ये प्रक्रिया जो थी, ये उस समय ये ये क्रिया जो थी वो चलती रहती थी और जो मोरनी थी वो मोर का पूरा साथ देती थी और उसके सुर ताल में अपनी ताल मिलाती रहती थी। नीलकंठ ने कैसे समझ लिया कि उसका नृत्य मुझे बहुत भाता है, ये तो बात नहीं बताया जा सकती, परंतु अचानक वह एक दिन मेरे जालीदार घर मेरे जाली घर के पास पहुंचते ही अपने झूले से उतरकर नीचे आ गया और पंखों की सतरंगी मंडलाकर छाता बन तान कर नृत्य की भंगिमा में खड़ा हो गया। तब से यह नृत्य भंगिमा नृत्य का क्रम बन गई। मतलब ऐसा होता है कि मोर को पता नहीं कैसे पता लगता है कि जो लेखिका है उसको मोर का नृत्य बहुत अच्छा लगता है। तो एक दिन क्या होता है, जब लेखिका जालीगर के पास पहुंचती है तो मोर ऊपर बैठा होता है, तो मोर फटाफट अपने झूले से उतरकर नीचे आता है और लेखिका के सामने खड़े हो जाता है और अपने पूरे पंख जो है वो गोल आकार में, मंडलाकार हो गया कि गोल पूरी उसकी जो छाया है वो उसको खोल कर खड़ा हो जाता है लेखिका के सामने और लेखिका के सामने ऐसे लगता है कि जैसे वो अभी ही नृत्य करेगा। तो मोर को भी ये ऐसा करने में बहुत ही खुशी होती थी क्योंकि वह जान गया था लेखिका को वो बहुत ही पसंद होता है। उस समय लेखिका के साथ देशी विदेशी जो अतिथि थे वो भी वहाँ पर पहुँचते हैं और नीलकंठ को इस मुद्रा में देखकर बहुत ही खुश होते हैं। कई विदेशी महिलाएं उसे परफेक्ट जेटेली जेंटलमैन जेंटलमैन की उपाधि भी दे डाली। जिस नुकीली पैनी चोंच से वह भयंकर विषधर सांप को खंड खंड कर सकता है, उसी से वह क्या करता है, लेखिका की हथेली पर भुने हुए चने इतनी कोमलता से हौले हौले उठाकर खाता है कि हंसी भी आ जाती है और विस्मय भी होता है। फलों के वृक्षों से अधिक उसे पुष्प पुष्पित और पल्लवित वृक्ष भाते थे। अब क्या होता था कि लेखिका कहती है कि इतनी अपनी जो पैंखी उसकी जो तीखी चोंच होती है वह उससे सांप के दो टुकड़े कर देता है, पर लेकिन जब हथेली उसके लेखिका की हथेली पर भुने हुए चने रखते हैं तो वह लेखिका को बिल्कुल भी चोट नहीं पहुंचाता है। लेखिका की हथेली से वह बड़े ही प्यार से धीरे धीरे वो चने उठाकर खाता है। तो लेखिका कहती है कि मुझे वो दृश्य जो है वो बहुत ही याद आता है, बहुत ही अच्छा लगता है कि मुझे जो है मोर जो है वो कुछ भी नहीं करता है। तो मोर को क्या है, वृक्षों से अधिक, फल के वृक्षों से अधिक ज़्यादा जो है उनको क्या पसंद थे, मोर को फूलों वाले वृक्ष पसंद थे। बसंत ऋतु में जब आम के वृक्ष पर सुनहरी मंजरियों से लद जाते थे तो अशोक नए लाल पल्लवों से ढककर जाता था, ढक जाता था। तब जाली घर में वह इतना अस्थिर हो उठता था कि बाहर छोड़ देना पड़ता था। नीलकंठ और राधा की सबसे प्रिय प्रिय ऋतु तो वर्षा ही थी। मेघों में उमड़कर आने से पहले ही वह हवा के उसकी सहजल आहट पा लेते थे। अब क्या करता था कि जब बसंत ऋतु आती थी तो सभी वृक्षों पर क्या लग जाते थे, फूल लग जाते थे और जो आम की मंजरियाँ होती हैं, आम पर भी क्या होते हैं, हल्के हल्के जो फूल हैं वो आ जाते थे और अशोक पेड़ के जो है लाल रंग के फूल भी आते थे। तो इसे देखकर बहुत ही अच्छा सा दृश्य हम मोर के सामने जो है वो आता था और वह इतना मस्त हो जाता था कि ऐसा लगता था कि अभी क्या करना पड़ेगा, उसको जाली घर से खुला छोड़ना पड़ेगा, बाहर निकालना पड़ेगा और बाहर निकाल छोड़ देना पड़ता था। और उस समय क्या करती थी लेखिका, उन्हें बाहर थोड़ी देर के लिए खुला छोड़ देती थी। नीलकंठ और राधा की जो सबसे प्रिय ऋतु थी वो कौन सी थी, वर्षा ऋतु। आपको भी पता होगा कि बारिश वाला जो मौसम होता है वो मोरों को बहुत ही भाता है। उस समय मोर जो है मस्त होकर अपने ही चाल में, अपनी ही धुन में, बारिश की बूंदों में नाचते हैं। मेघ जितना अधिक गरजते, बिजली उतनी अधिक चमकती और बूंदों की झमझमाहट भी होती और उतना ही तीव्र जो है, उतना ही तेज जो है नीलकंठ अपना नृत्य करता और जो मोरनी थी कि वो अपने स्वर में ऊंची मुद्रा में गाती। और ये जो है जैसे बारिश होने लगती है तो इनको मोर को पहले ही पता लग जाता है कि आज बारिश होगी और वह खुशी से झूमने लग जाते थे। ऐसे ही मोर जो है वो बड़े मस्त होकर नाचते। जब वर्षा थम जाती तो वह क्या करते, अपने दाहिने पंजे पर दाहिना पंख रख और बाएं पर बायां पंख फैलाकर सुखाता। कभी-कभी वह दोनों क्या करते, एक दूसरे के पंखों पर टपकने वाली बूंदों को चोंच से पी पी कर पंखों का गीलापन भी दूर करते थे। वह अपनी चोंच से ही अपने पंखों को सुखा लेते थे, उसका पानी जो है वो पी लेते थे। इस आनंद उत्सव की रागनी में बेमेल स्वर कैसे बज उठा, ये भी एक करुण कथा थी। अब क्या होता था कि इस ये जो मस्त स्वर जो था हो रहा था, ये इतना सुंदर दृश्य हो रहा था, तो इसमें एक बेमेल रागनी का जो राग है वो बज उठता है। तो आगे क्या होता है, एक दिन मुझे किसी कार्य से नक्सा नखास कोने में निकलना पड़ा और बड़े मियाँ ने पहले के समान कार को रोक लिया। एक दिन क्या होता है, लेखिका को किसी कारणवश कहीं बाहर जाना पड़ता है, तो आगे बड़े मियाँ रास्ते में उनको उनकी कार को जो है वो रोक लेते हैं। इस बार किसी पिंजरे की ओर नहीं देखूंगी, ये संकल्प करके मैंने बड़े मियाँ की विरल दाढ़ी और सफ़ेद डोरे के कान में बंधी ऐनक की ओर अपने ध्यान को केंद्र बनाया। अब क्या कहती है लेखिका, कहती है कि इस बार मैं कोई भी पक्षी जो है, कोई भी परिंदा जो है वो नहीं लूँगी, ये वो सोचती है और बड़े मियाँ की तरफ देखती है। पर बड़े मियाँ के पैरों के पास जो मोरनी पड़ी थी उसे अनदेखा करना कठिन था। पर लेकिन उस समय क्या था, बड़े मियाँ के पाँव के पास एक मोरनी पड़ी थी। मोरनी राधा के समान ही थी और वो मोरनी जो थी जैसी राधा थी वैसी ही थी। तो लेखिका उसकी तरफ, लेखिका का ध्यान बड़े मियाँ के साथ साथ उस मोरनी की तरफ भी जाता है। बच्चों, आज हम इतना ही पढ़ेंगे, बाकी हम कल पढ़ेंगे। धन्यवाद।